Master kitchen Anjali में आप लोगों का स्वागत है। आज मैं बिना मावा के gulab jamun बनाने वाली हूँ, जिसको हम घर की सामान चीज़ों से बनाएंगे। आप देख सकते हैं कि कितना सुपर सॉफ्ट gulab jamun बना हुआ है। जितना दिखने में अच्छा है उतना खाने में भी ये टेस्टी है। चलिए अब हम इसे बनाते हैं। पैन गर्म कर लेंगे। पैन में हम वन टीस्पून घी डालेंगे। अब हम रूम टेम्परेचर पर रखा हुआ दो कटोरी दूध लेंगे और इसमें पैन में डालेंगे और हल्का उबाल आने देंगे। और फिर उसी कटोरी से हम मेजरिंग के लिए उसी कटोरी से सूजी लेंगे और दूध को चलाते हुए हमें सूजी को धीरे धीरे मिलाना है। एक साथ मिलाने से लम्स पड़ सकते हैं, जिससे gulab jamun हमारे अच्छे नहीं होंगे। तो इस बात का हमें ख्याल ध्यान रखना है। अगर हमारे हमें gulab jamun अच्छे बनाने हैं तो हमें इस बात को ध्यान रखना चाहिए कि लम्स इसमें ना पड़े। सूजी दूध को बहुत जल्दी एब्जॉर्ब कर लेता है, तो गैस हम बंद कर देंगे। और अब हमारा डो बन के रेडी हो चुका है, तो हम इसे एक अलग बर्तन में निकाल के रख लेते हैं। जब तक हमारा डो ठंडा हो रहा है तब तक हम चाशनी बनाने की तैयारी कर लेते हैं। चाशनी बनाने के लिए हम सबसे पहले एक कटोरी पानी लेंगे और उसी कटोरी से हम दो कटोरी चीनी ले लेंगे और हम इनको अच्छे से चला देते हैं कि अच्छे से डिसॉल्व हो जाए और फिर हम इनको ढक देंगे। अब हम डो में एक टीस्पून घी ऐड कर लेंगे और इनको अच्छे से अपने हाथों से मैश कर लेंगे। हमें खास ख्याल रखना है कि डो हमारा हल्का गर्म ही होना चाहिए। अगर डो ठंडा हो जाता है तो हमारे gulab jamun अच्छे नहीं बन पाएंगे और उसमें क्रैक्स आ जाते हैं। इसीलिए हमें इनको हल्का गर्म होने तक ऐसे मैश करते रहना है और राउंड शेप में बना लेना है। मैं इसे राउंड शेप में दे रही हूँ, आप इसे चाहे तो ओवल शेप में भी दे सकते हैं, ये सारी आपकी चॉइस है। इस तरह से सारे gulab jamun बना लेते हैं। और अब आइए चलते हैं हम गैस के पास। अब हम कढ़ाई में तेल डालेंगे। तेल को बहुत गर्म नहीं करना है, हमें मीडियम आंच पे ही रखना है। नहीं अगर बहुत ज़्यादा तेल गर्म होगा तो इससे क्या होगा कि हमारे gulab jamun ऊपर से तो सिक जाएंगे लेकिन वो अंदर से कच्चे ही रहेंगे। तो इस ये ख़ास बात हमें ध्यान रखना है कि तेल को मीडियम आंच पे रखना है और gulab jamun को हमें पलटते रहना है, एक ही तरफ नहीं रखना है, नहीं तो वो ये चिपक जाएंगे कढ़ाई से। स्पून की मदद से इन्हें पलटते रहेंगे जिससे चारों तरफ से एक जैसे तल के तैयार होंगे। अब ये अंदर से पक चुके हैं। गैस को हमें थोड़ा और तेज़ कर देना है जिससे कि ये ऊपर का कलर थोड़ा डार्क आ जाए।
इस तरह से देखिए ये डार्क कलर के हो गए हैं। अब हमारे gulab jamun बनके तैयार हो चुके हैं। अब हम इन्हें तेल से बाहर निकालेंगे। और ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है और पहले के साइज़ से ज़्यादा फूले हुए भी हैं। यकीन मानिए जितना दिखने में अच्छा लग रहा है ना, उससे कहीं ज़्यादा यह टेस्टी भी है। ये देखिए कितना सुपर सॉफ्ट लग रहा है, बिल्कुल भी क्रैक नहीं है। अगर आप भी ऐसा gulab jamun बनाना चाहते हैं तो हमारे सारे ट्रिक को फॉलो करें। अब हम चलते हैं चाशनी की तरफ। चाशनी हमारा बनके तैयार हो चुका है। बहुत तार जैसा हमें नहीं देखना है चाशनी को, बस हल्का चिपचिपा जैसा होना चाहिए। एक चम्मच हम इसमें इलायची पाउडर डाल देंगे और एक चम्मच हम केसर डाल देंगे। अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और एक एक करके सारे gulab jamun को चाशनी में डाल लेंगे। चाशनी हल्का गर्म ही होना चाहिए जिससे gulab jamun उनको अपने अंदर एब्जॉर्ब कर सके। और इसको हम दस से पंद्रह मिनट के लिए ढककर रख देंगे। दस से पंद्रह मिनट हो चुके हैं। अब हम अपने gulab jamun को चेक कर लेते हैं। ये देखिए अच्छे से चाशनी को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लिए हैं और पहले से ज़्यादा अच्छे अब देखने में लग रहे हैं, खिले खिले। बहुत ही सुपर सॉफ्ट बनके हमारा gulab jamun बनके तैयार हो चुका है। मैं इनको आपको अपने हाथों से प्रेस करके भी दिखाती हूँ कि कितने ये सॉफ्ट और स्पॉन्जी हैं। ये देखिए बिल्कुल भी नहीं लग रहे हैं कि ये सूजी के बने हुए हैं। जैसे दिखने में इनका टेक्सचर है ना, आप यकीन मानिए खाने में भी इतने ही टेस्टी हैं।
अब हम इनको गार्निश कर लेते हैं और गर्मा गर्म सर्व करते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।